रोमता को परिशान करने वाला होट बोट कवाना ये बस तयार होने वाला है अब जल्दी से अपनी चीजों को पोट में डालो एक दूसरे को मत दिखाना ये रहस्यमई पोट है जब अंधेरा हो जाएगा तब हम इसमें से खाना निकालेगे और हमें पता नहीं होगा उसमें क्या है ये मज़िदार है ना इसका बस एक ही रूल है जो भी तुम उठाओगे वो तुम्हें खाना पड़ेगा चलो शुरू करते हैं अरे ये कैसा कलर है ये पिखली हुई चोकलेट का कलर है इस पे ऐसी चीज़े किसमें डालेगे आरे नहीं जो रजे खुत इन क्रैप्स का क्या हुआ कायब करना बंद करो और ये खराब होने से पहले खा लो वो तो बहुत ही पुरा हाट पॉट था साच में हम बापस आ गए ये खुश्बू किसी चीज़ी चीज़ी है तुम आगे दो बिता माम अपने क्या मनाया है तरसल वो मैनेजर आये है सुनो चाग निकालो अरे आपने तो बहुत ज़्यादा डाल दिया इसमें चित्ता मत करो मैं इसमें माहिर हूँ अब देखो मैं इसे कैसे बनाता हूँ अरे नहीं उन्होंने तो ज़्यादा डाल दिया पहुत ज़्यादा नमक है लगता है उन्होंने कुछ ज्यादा ही सास डाल दी मैंने सुना है कि ये होट पॉट गवर्नर है तो ऐसा है क्या क्या मतलब वो कौन होते है इसका मतलब को इंसान जो होट पॉट के बाग दूसरे लोगों को उसे बनाने का ओर्ड दे जब कैसे बनाते हैं, ये समझाएं अच्छा, आज ये फ्राइडरीस खाने वाले हैं, ठीक है टोरेबॉन तुम कुछ करना ही सकते क्या अरे हाँ हाट पॉट गवारना ये हाट पॉट गवारना ग्याजेट उनके लिए ठीक रहेगा सब अपने चेरें ऊपर उठाओ अरे, ये क्या, ये पॉट तो खाले हो गया तिने क्यों मारा तो मैं इसे छोड़ी सकते मैं इस हाट पॉट का इंचार्ज हूँ पॉट खाली है, ये सही टाइम है मैं इसे दोबारा बनाऊँगा इसे खाने के दो तरीक है, एक फ्राइ करके खाना और दूसरा स्टीम करके खाना तो आज रात के लिए क्या बनाना ये सुझाओ मेरा होगा मुझे उसका इंतजार रहेगा फ्लीम बिल्कुल ठीक है तुम सबको मेरी मजद करनी होगी इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले शेलो फ्राइ करना होगा हल्के से पकाओ और फिर पलट दो शेफकर और सोई सौस स्वाद के लिए ठीक है तो पहले वाना खाओ चलो स्वादिश्च यह तो बहुत स्वादिश्च है हाँ तो ध्याद दो अगला बनाने के लिए इस पे पाने वाली सबसिया डालेगे स्वाद के लिए हम उपर शकर और सोई स्वाद भी डालेगे ठीक है तुम खा सकते हो आपको कैसा लगा मैनेजर मैं इसे अभी खा लेता हूँ असली होट पोट वो होता है जिसके चारों और लोग बैठ कर खुश होकर खाते है खाना सच में स्वादिश्ट था होट पोट को इस होट पोट गवान पर छोटो यह होट पोट के किसी बिदिश को स्वादिश्ट बना देगा अच्छा, अरि हा, इसकी मदद से हम रहसे में हॉट पॉट को फिर से इस्तिमाल करेंगे ठीक है, कल करते हैं एई नो मिता, चल दी आओ, तुमने आने में देर कर दी नहीं निकर रहा हो क्या? क्या कर रहे हो, चलो रहसे में हॉट पॉट शुरू करते हैं मिस्टर हॉट पॉट गवर्नर अंदर आ रहे हैं जल्दी करो हॉट पॉट की चीज़ें बाहर निकालो जी सुनो जाओ पीछे खड़े हो जाओ क्या कहा तुम नहीं नहीं जान ये मैं नहीं कह रहा रुको जरा ठीक है तो अब रहे समय हॉट पॉट शुरू करते हैं सबसे पहले चीज़ों को चेक कर लेते हैं जो चीज़ें हम नहीं खा सकते वो या नहीं होगी ये रूल के खिलाब पे इसकी सीजनिंग मुझ पर छोड़ दो अब लाइट बंद कर दो अच्छा ठीक है इंग्रेडियंट्स टालिए ये उबल गया है अब सब इसे खाओ चलो खाणे बहुत स्वादिष्ट है सच में स्वादिष्ट है ना जियान हाँ बहुत स्वादिष्ट है मैंने कोकीस का जूरा पिल्टेड चॉकलेट के साथ मिला दिया था अभी ये इतना स्वादिष्ट बनाड़ ये सुप थोड़ा समीत है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है इसमें तो पटाटो चिप्स भी है ये बहुत अच्छी तरी से बने है या इसमें जो स्ट्रॉबरी है वो भी बहुत इच्छी है असली होट पॉट वही होता है जिसके जारों और लोग बैटकर खुश होकर साथ बिखाते हैं ये शांती वादा होट पॉट रह सिमई होट पॉट नहीं है अरे शांत हो जाओ मसा ही आ गया जो भी हो जिया ने सबसे जादा खाया है हाँ टूरे बॉन ही अभी तक नहीं निकला है बड़ी अजीब बात है सुनन अभीता तुम दोनों के लिए मैंने फ्रिज में केक रखा है वाँ वह के कानो है आखे होट पॉट के बाद हमारे पेज में केक के लिए जगह है होट पॉट होट पॉट नयार करो इसमें दूद और नारियल का दूद तोनों डालो और केक को पॉट में और फिर पाताव नारियल के दूद वाला केक होट पॉट तैयार है यह बहुत स्वादुष्ट है लेकिन मैं तो आज केक काना चाहता था तो मैंने बहुत जादा काली अनूब था हो मिस वाटनाबे हाँ कर्मा करण है होट पॉट होट पॉट कहा है कहा है कहा है बताओ पॉट कहा है अरे नहीं वो बश किसी का नाम ले रही थी शांट हो जाओ चुटी से इसका कुछ करो असल में ये गैजट को इस्तमाल करने माला पॉट से जड़ा होना चाहिए ये खुश्वोत तो जो आप आप ये ओडिन को हॉट पाद है होट पाद पॉट पाद पॉट पॉट मिस्जर हॉट पॉट पॉट अंदर आरहे है सब सुनो मुझे ओडिन हॉट पॉट का स्वाथ चखना है ह। नग पॉट पॉट ये गलत है, ये ओर्डन होटपाद सही नहीं है इस अमें माफ से दीडिजे, माफ करती है ये क्या कह रहा है जो जौरमान, हर साल हम इसी तरह बनाते है अगर पसंद नहीं है तो नहीं काना चाहिए था लेकिन बात वो नहीं है मैं अभी इस हॉट पॉट को सही तरीके से बनाता हूँ जो करना है करो जाओ जल्दी इसकी चीजें लेकर आओ इस पर ध्यान दो और मिला और खुमाओ गुमारा ओ ये वाधा दा रहे है ठीक है अब इसमें वेच्टेबल दाल दो हाँ दाल दो असली होट इन होट पॉट है ये पूरा हो गया जला बच्चो खाना तयार है ये लो खाकर बताना कैसे लगा अब इसे बहुत ध्यान से खाना सच बताओ ये वाला ओडन या ये वाला ओडन कौन सा होट पॉट ज्यादा स्वादिश्ट है सच बताना टरना नहीं ये वाला क्या लेकिन क्यों पता नहीं लेकिन इसका स्वाद ज्यादा अच्छा है अरे नहीं असली ओडन क्यों हार गया हाँ सच में इसका स्वाद ज्यादा अच्छा है इस टेस से तो मैं हार गया हम हमेशा ऐसे ही बनाते हैं इतनी एक्सिसाइज करने के बाद हमें थोड़ा नमक वाला खाना पसाद आता है अच्छा अब समझा क्या बात है ये क्या हुआ मैं होट पॉट कवरनर हो और मैं इन से हार गया कवरनर? लेकिन मिस गोडा होट स्पॉट जनरल है वो हार अप में जनरल है जो कवरना से उचे पत पर होते हैं मैं हार मानता हूँ